बहुपत के लिए आपको बिल्कुल गवराना नहीं है बहुपत ऐसे सवाल है जो कई बार पूछे जाते हैं और इनमें से कई अब्जेक्टिव आप लोगों से पूछ ली जाते हैं दोस्तो ठीक है यह आप जो देख रहे हैं पहला प्रशन हमारे सामने इसी पहले प्रशन से हम लोग शुरू करते हैं छीक है शबसे पहले हम इसको सुरू कर लेते हैं लुट-स जो ठीक है शुरू करते हैं पहला प्रशन है नहीं लेकेत में से कौन सा एक बहुपतँ आप देख सकते हैं ते पहला आप्छन दिया जा रहा तो यह बिल्कुल बहुपत नहीं क्योंकि में x square upon two minus two minus x square है तो यह बिलकूर बहुत नहीं हो सकता second है second में root लगा हुए दोस्तों यह तीसरा number आप देख सकते हैं तीसरे में x square plus है फिर three x square फिर three upon two है यानि three upon two है फिर आप यह fourth number जो देख रहे हैं तो इसमें दोस्तों आपका c number हो जाएगा ठीक है चली अगला देखते हैं याप और next option जो हमारा है दूसरे number नेमलिकित में से कौन सा आपका देख सकते हैं नेमलिकित में से अंडर उट दो नेमलिकित घात का एक बहुपद है जो नेमलिकित घात का अंडर उट दो बहुपद क्या हो जाएगा फिर बात करते हैं बहुपद 4x4 प्लस 0x3 प्लस 0x5 प्लस 5x प्लस 7 की घात है इसे बहुत सिंपल है तो सिंपल सा है इसके solution क्या हो जाएगा तो सिंपल से इसको क्या करेंगे हम लोग टिक कर लेंगे आप यहाँ पर सकते हैं 4x4 है तो यह क्या है 4x4 एक क्या है नमबर से लेकिन 0 के साथ अगर हम x का गुणा करेंगे तो क्या हो पाएगा multiply करेंगे आप लोग तो क्या multiply होगा तो 0 का multiply 0 ही हो जाएगा ऐसे ही 0x इंटु जो 5 दिख रहा दोस्तों इसका multiply क्या हो जाएगा 0 हो जाएगा जब multiply दोनों का 0 निकलेगा तो इसका जो right answer आएगा दोस्तों वो भी क्या हो जाएगा complete रूप से आपे देख सकते हैं क्या हो जाएगा यह 4 जो तो right answer हो जाएगा ठीक है चलिए अगला प्रस्थ देख लेते हैं यहाँ पर सुन बहुपत की घहात है जो दोस्तों सुन ने है तो सुन बहुपत की घहात किसकी हो जाएगी तो सुन बहुपत की घहात के बारे में भी परिवाशित नहीं किया जा सकता है सुन की घहात कितनी हो सकती है ठीक है अगला प्रस्थ देखते हैं यदि PX दोस्तो यदि PX बराबर X स्क्वार मानस 2 रूट 2X प्लस 1 है तो P 2 रूट 2 बराबर है तो इसमें क्या लगाएंगे लोग किता शिंपल से हो सकता है तो PX के अगर बैलो हम 2 रूट 2 रख देते हैं दोस्तो तो यहाँ जो 2 रूट X है वो क्या हो जाएगा 2 रूट से माइनस X1 घड़ जाएगा तो किता बचाएगा 1 X बचेगा X प्लस 1 तो X प्लस 1 बराबर X बराबर किता हो जाएगा 1 हो जाएगा तो इसका राइट एंसर दोस्तो 1 हो जाएगा ठीके चलिए अगला प्रस देख लेते हैं यहाँ पर हमारे पास है छठा नंबर दोस्तो कि X X बराबर माइनस 1 है तो बहुपाद क्या हो जाएगा बहुपाद 5 X माइनस 4 X स्क्वाइर प्लस 3 का मान बताई यह तो इसके लिए आपको क्लिक कर लेना है आपर मान बताने के लिए तो क्या करेंगे 5x का आपका क्या हमान है तो 5 into क्या कर लेंगे यहाँ पर 1 करेंगे माइनस 1 देना आप यहाँ पर 4x माइनस 1 प्लस 3 कर लेंगे जैसे प्लस 3 करेंगे तो आपका माइनस 5 का कितना हो जाएगा यह माइनस पाच हो जाएगा, माइनस का माइनस रहेगा, और four में square लगा था दोस्तो, यह देख सकते, four x square है, तो minus one into minus को करोगे, आप तो किता हो जाएगा, minus minus का plus हो जाएगा, और plus के साथ यह हो जाएगा, तो क्या हो जाएगा, यह already four जो है तो plus में हो जाएगा, देन ये प्लास 3 इसी तरह रहेगा इस तरह से माइनस माइनस क्या हो जाएएगे प्लास भी हो जाएगे, तो माइनस का ये 9 हो जायगे और प्लास का 3 हो जाएगा तो आपस में जब घट करकिया जाएगे シесто, इसका right answer क्या हो जाएगा दोस्तो, माइनस 6 हो जाएगे, ठीक है, वैसे मैंने सभी PDF के लाश्ट में आपने अंसर नोट कर दिया था, ताकि आप लोगों किसी प्रकार की दिक्कत नहों हो, ठीक, चलिए, अगला प्रस्ण यहाँ पर हम सुरू करते हैं आपके सामने, यदि PX बराबर X प्लस 3 है, तो PX प्लस P माइनस X बराबर हैं, क्या होगा सिंपली सी, अगर हम PX की बात कर लें, तो यहाँ पर सिंपल सके क्या चीज़े ले सकते हैं, तो X प्लस 3 बराबर PX माइनस PX है, तो तो अगर हम six note कर लेते हैं दोस्तो तो अगर हम six को value input कर लेंगे तो जब हम px minus x value करेंगे तो यहाँ पर six में च्छे में तीन गड़ जायागा तुमारे पास कितना बचेगा तीन बचेगा तीन हो तो हम input करना था तो इसका जो right answer है वो six हो जाए कितना जायागा च्छे हो जा नहीं होता ठीक चलिए अगला डेखते हैं बहुपद px बराबर two x plus five का शुलियक जो बहुपद होता है दोस्तो वो क्या होता है और किस बात पर define करता है तो उसका simple सी बात है कि हम बहुपद two x plus five का शुलियक लेंगे तो जो two x plus five है वो क्या हो जाएगा तो two x plus five में हम केव हमारे पास या जाएगा, minus five, बराबर, टो, क्योंकि जब हम x को, बराबर के, बराबर के, बराबर हमारे x है, इस पर जैसे, input कर देंगे, तो जो, ब्राइब जाएगा, हम इसको, बदले में क्या कर लेंगे, negative, कर लेंगे, च sensing की बात, बहुपद हमारा बहुपद 2x square plus 7x minus 4 के सुन्यक में से एक है जो यहाँ पर सुन्यक दिया गया है आपके शामने यह देख सकते हैं इसमें 2x square plus 7x minus 4 में से सुन्यक कौन सा होगा तो बहुत ही simple सा है बहुपद के सुन्यक की जब बात की जाएगा तो 2x plus 7x की बात की जा रहे तो 2x को किस तरह से आप solve करेंगी तो अगर आइसको solve कर लेते हैं आप दोस्तों ते बहुत ही simple solve होगा और इसका जो right answer वो एक बटे दो आजाएगा यह निए 1 upon 2 आएगा ठीक है अगला प्रशन आपके सामने आपर शो की जा रहा है दोस्तों बहुत ही simple सा है कि यदि x की घाते 51 है plus 51 को x plus 1 से भाग दिया जाएगा तो 6 फल कितना आएगा बहुत ही easy सवाल है इसको आपको करके comment कर रहेगा ठीक है इसको जैसे आप complete कर लेते हैं तो comment box में जरूर बताएं आप लोग ठीक है फिप्टी इसका right answer हो जाएगा अगले प्रश्ट की बात कर लेते हैं यदि x plus 1 बहुपाद 2x square plus kx का एक गुड़न खंड है तो k का मान होगा यह भी बहुत सा easy है इसको open करने के लिए क्या क्या कर सकते हैं वो देख सकते हैं आप लोग दोस्तो यदि हम बहुपाद को भाग देंगे गए गुड़न खंड के रूप में तो जो k का मान आएगा बहुत ही simple सा होगा कैसे वो देख सकते हैं आप लोग यहां पर x plus 1 हमने आपर note कर लिया है फिर हमें बहुपाद क्या मिल गया है दोस्तो तो 2x square plus kx मिल गया है ठीक है जब kx की value में x plus 1 है तो हम सबसे पहले इसका सुन्यक निकाल लेंगे जैसे सुन्यक मिल जाएगा तो हमें इस पर value input कर देंगे और जैसे value input कर देंगे तो हमारे पास k की value मिल ज जाएगी ठीक है चलिए अगले प्रश्ण की बात कर लेते हैं जैसे अगला प्रश्ण हमारे आप दिया जा रहा तीस तेरवा नंबर दोस्तों आपकी सामने कि एक्स प्लस वन नेम लिखित बहुपाद का गुड़न खंड जो एक्स प्लस वन दिया जा रहा है दोस्तों i number प्रश्न आपसे पूछा जा रहाbbles दोस्तो बहुती सिंपल सा किसमें 25 एक सुकॉयर मैं फ्लस वन प्लस वन प्लस 5का की बात की जा रहे हैं तो हमेंह 2 राइट अंसर की बात करेंगे दोस्तों तो 25 एकसवार मैंस 25 एकसवार मैंस 1 PLUS 1 PLUS 5 एकसवार की बात की जाए ठीक है जब इसके दोनों को गुर्णखंडों कुम आपस में complete करते हैं तो इसका जो राइट एंसर आता है दोस्तों वो 10 x स्कॉायर आता कितना था ठीक है अगला प्रश्न है नंबर दो स्टो टू-49-248 का मान गया कि जैसे स्कॉायर में हैं दोनों तो इसका फार्मूला क्या लग जाए यहां पर सिंपल सा यह एक स्कॉायर मानस बी स्कॉायर के बैलू में लिखे बहुत सिंपल सी बात है ए प्लस बी और माइनस बी होगा जैसे प्लस बी और माइनस बी होता है दोस्तों तो इसका जो राइट एंसर आएगा वह टू-49- को कितना मिलेगा हमें केबल एक मिलेगा एक इसमें वैलू कहीं नहीं रखनी है देख सकते हैं आप लोग यहां तो यह देख सकते हैं 249 प्लस कर सकते हो आप लोग और 248 को करेंगे जैसे करेंगे तो इसका राइट एंसर 49C बना जाएगा ठीक है 49C इसका राइट एंसर होगा दोस्तों ठीक है चलिए अगला प्रसंद देख लेते हैं इस सोलवा नंबर आपसे पूछा जा रहा है 4X स्क प्लस 8X प्लस 3 का एक कामन ले लेंगे कामन में आपको क्या क्या लेना वह आपको पता है जैसे अगर आप कामन को कंप्रिट कर पाएंगे तो आप बड़ी आसानी से ग्रंखन को लगा सकते हैं ठीक है अगर आप हमारी क्लास को जोईन करना चाहते हैं तो आपको रेफरल के वीडियो समाप्त होता है दोस्तों अगले पार्ट में फिर आगे की चर्चा की जाएगी और महत्पूर्ण प्रस्णों के बारे में फिर से मैं आपको डिटेल्स में बताऊंगा क्योंकि यह हमारा पहला वीडियो था जिसमें मैंने आपको अब्जेक्टिव प्रस्ण बता